नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Exambook चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि UPSI 2020 के जो एग्ज़ाम है उसके लिए आपके पास क्या-क्या Document होने ज़रूरी हैं। देखिए, स्टेज इस तरीके से होती है कि आप रिटन देंगे, रिटन के बाद आपका एडमिट कार्ड जारी होगा, रिटन में आप क्वालिफाई हो जाएंगे तो उसके लिए आपको जो है बोर्ड बता देगा आपको कि you are qualified for D V oblique P S T, ठीक है। उसके बाद D V oblique P S T जो होता है वो एक दिन होता है, उसका एडमिट कार्ड अलग से जारी होता है। फिर उसके बाद D V P S T करने के बाद पी ई टी के लिए आपको अलग से एक एडमिट कार्ड जारी होता है, ठीक है। अब ये जितनी भी चीज़ें हैं कि डी वी क्या होता है, PST क्या होता है, ये सब चीज़ें जो हैं मैंने डिस्क्रिप्शन में आप जाइए, वहाँ पे आपको टेलीग्राम लिंक भी मिलेगा, उसको ज्वाइन करिए और उसी में ही मैं ये दो तीन वीडियो जो है उसको डाल रहा हूँ, तो आपकी जितने भी कन्फ्यूज़न है और जो भी चीज़ें आपको सब क्लियर हो जाएगी। डीवी क्या होता है, PST क्या होता है, नाप तोल में कितना नापते हैं, क्या मतलब जितनी भी चीज़ें होती हैं, हाइट वगैरह जो भी है, वो सब मैंने डिस्क्रिप्शन में जो है वीडियो सारी डाल रखी हैं। इस वीडियो में मैं क्या बात करने वाला हूँ, इस वीडियो में मैं बात करूँगा कि Document, जो Document वेरिफिकेशन होता है, ठीक है, उसमें आप Document कौन-कौन से आपके आपसे मांगे जाते हैं, कौन-कौन से आपको दिखाने पड़ते हैं और किस वजह से बहुत सारे बच्चे इन डॉक्यूमेंट्स को नहीं रख पाते हैं वहाँ पे, तो वो कहीं ना कहीं O B C, S C, S T में होने के बाद भी तब भी वो जनरल में काउंट होते हैं, ठीक है। तो इसमें मैं आपको ये सब चीज़ें बताऊंगा। अब आगे बढ़ते हैं, सबसे पहले देखते हैं जनरल कैटेगरी, ठीक है। जनरल कैटेगरी के आपके पास टेंथ का सर्टिफिकेट होना चाहिए, टेंथ क्लास की मार्कशीट या सर्टिफिकेट। जैसे अभी तो क्या हो रहा है, जो नए बच्चे हैं उनके लिए तो क्या हो रहा है कि सर्टिफिकेट जिसको सनद बोलते हैं और मार्कशीट दोनों एक ही में आ रही हैं। पहले वाले बच्चों के साथ अलग-अलग होता था, तो आपको दोनों चीज़ें रखनी है वहाँ पे, ठीक है। जो वो मांगे वहाँ पे वो आपको देना, लेकिन साथ रख के दोनों ले जानी है। उसके बाद ट्वेल्थ के साथ भी सेम है, मार्कशीट और सनद, और अगर दोनों एक ही में है तो आप दोनों एक ही रख सकते हो, ठीक है। उसके बाद है ग्रेजुएशन की सारे ईयर की डिग्री। अगर आपने बीटेक किया है, आपने बीकॉम किया है, आपने बी कुछ भी किया है, बी फार्मा जो भी कुछ है, ग्रेजुएशन में जो आता है डिग्री, ठीक है, उसमें आपको सारे जितने भी ईयर हैं, तीन साल चार साल, ठीक है, सबकी आपके पास मार्कशीट होनी चाहिए, ठीक है, ओरिजिनल और एक फोटोकॉपी। फोटोकॉपी वो रख लेंगे और ओरिजिनल वो देख लेगा। वहाँ सीओ और एक एसडीएम बैठे रहते हैं, जब Document वेरिफिकेशन होता है वो देखते हैं कि हाँ ओरिजिनल और आपका जो है फोटो स्टेट वगैरह ओरिजिनल देखते हैं मेनली वो, ठीक है, आगे बढ़ा देते हैं वो। फिर आपका मूल निवास प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए। मूल निवास प्रमाण पत्र नया या पुराना दोनों में से कोई भी चल जाएगा, कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। पुराने जो मूल्य, आजकल क्या हो रहा है, आजकल ऑनलाइन मूल निवास प्रमाण पत्र बनने और बाकायदा उसमें प्रॉपर तरीके से सब कुछ अच्छे तरीके से लिखा हुआ आता है, ठीक है। और जो पुराने वाले होते थे उसमें हैंड रिटन वाले होंगे या कुछ होंगे, तो मैं जिनके पास पुराने वाले हैं तो उनसे मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि आप ऑनलाइन उसको जो है एक बार चढ़वा लीजिए, ऑनलाइन उसको रजिस्टर करा देंगे और उसके लिए कुछ नहीं होता। जो वो आपके जो वो होते हैं जो केंद्र बनाए जाते हैं ना, जहाँ पर आधार वगैरह बनता है, वहाँ पे जाएँगे तो वो ये सारा काम आपका कर देंगे, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, ठीक है। फिर है अधिमानी अर्हता संबंधी सर्टिफिकेट। अधिमानी अर्हता क्या होती है, इसके लिए मैंने एक वीडियो बना रखी है, तो उसके लिए उसकी भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूँ, आप उसको भी जाके देख सकते हैं। अधिमानी अर्हता कैसे आपको जो है फाइनल सिलेक्शन में आपका जो है थोड़ा सा आपको वेटेज दे सकती है। फिर उसके बाद आते हैं एक आईडी, ठीक है, एक आईडी आपकी जो है वो होनी आपकी ज़रूरी है, ओरिजिनल आईडी। और जितने भी मैंने ये सब चीज़ें बताई हैं सबके आपके पास एक फ़ोटो कॉपी होना चाहिए, एक ओरिजिनल कॉपी होनी चाहिए। देखिए वहाँ पर फेक आईडीज़ और फेक इनकी कोई भी की वो नहीं है, क्योंकि सारी सारा जो है आईडी आपकी सारे सर्टिफिकेट वगैरह सब ये चेक कराए जाते हैं। जब आप डीवी देके आराम से वापस आ जाते हैं तब इतना काम हो गया। फिर आ चलते हैं ओबीसी पे। ओबीसी में भी सेम टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट, ग्रेजुएशन सारे जितने भी ऑल ईयर्स की मार्कशीट, मूल निवास प्रमाण पत्र नया या पुराना, मैंने बता चुका हूँ, जिनके पास पुराना है वो एक बार उसको ऑनलाइन जो है चढ़वा लेंगे तो आपका जो है वो ऑनलाइन एक शो करने लग जाएगा उनको। फिर आता है अधिमानी अर्हताएँ, ठीक, उसका मैं बता चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ा हुआ है, और एक आईडी, ठीक है। अब कास्ट सर्टिफिकेट जो है वो क्या होता है, ठीक है, कास्ट सर्टिफिकेट देखिए कास्ट सर्टिफिकेट में बहुत सारा एक तरीके से आपको जो है कंफ्यूजन है। कास्ट सर्टिफिकेट आपको कब से लाना है, क्या नया चल जाएगा या पुराना चल जाएगा। देखिए जिस दिन आपका नोटिफिकेशन जारी होगा उस दिन से पहले पहले का आपके पास नोटिफिकेशन, सॉरी उस दिन से पहले पहले का आपके पास जो है कास्ट सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। नया कास्ट सर्टिफिकेट नहीं चलता। नया का मतलब जैसे D V P S T है, ठीक है, D V P S T मान लीजिए आपका अगले साल अगस्त में लेते हैं लोग, ठीक है, और आप क्या कर रहे हो, आपने नया सर्टिफिकेट बनवाया है जुलाई का, ठीक, तो वो नहीं चलेगा। नया मतलब नोटिफिकेशन के बाद का अगर आप उनके पास ले जाते हैं तो वो मान्य नहीं होगा। और ये चीज़ नोटिफिकेशन में भी लिख के आएगी कि इस दिन से पहले पहले का आपके पास ओ बी सी का सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, ठीक है। तो पुराना सर्टिफिकेट आपका चल जाएगा, नया सर्टिफिकेट आपका नहीं चलेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। एससी, एससी में वही आपका टेंथ क्लास की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट, ग्रेजुएशन सारे ईयर्स का आपके मार्कशीट्स, मूल निवास प्रमाण पत्र। और देखिए मूल निवास क्या डिसाइड करता है, मूल निवास आपको ये डिसाइड करता है कि आप uttar pradesh के आप जो है नागरिक हैं। अगर आप मूल निवास नहीं लगाते हैं तो आपको अदर स्टेट में काउंट कर दिया जाएगा, ठीक है। फिर है आपकी कास्ट सर्टिफिकेट, सेम वही है कास्ट सर्टिफिकेट के आपका जो है कास्ट सर्टिफिकेट आपका नोटिफिकेशन से, से पहले पहले का होना चाहिए, ठीक है। तो जो जो जिन बच्चों के पास कास्ट सर्टिफिकेट कास्ट सर्टिफिकेट नहीं है तो या तो बनवा लीजिए वो अभी, और अगर है तो कोई दिक्कत नहीं है, आपके पास आराम से उसको रखे रहिए। अधिमानी अर्हताएँ संबंधी सर्टिफिकेट, ठीक है, अधिमानी अर्हताएँ क्या होती हैं वो मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको बताऊंगा, बता वो लिंक, उसका वीडियो का लिंक है, आप जाके देख लीजिए। और एक आईडी, ठीक है? फिर आपका आता है एस टी एस टी में बिल्कुल सेम है, टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट, ग्रेजुएशन की मार्कशीट, मूल निवास प्रमाण पत्र, कास्ट सर्टिफिकेट, अधिमानी अर्हता संबंधी सर्टिफिकेट और एक आईडी। इतना आपके पास होना चाहिए, बहुत नॉर्मल प्रोसेस है, ठीक है। डीवी और PST एक ही दिन में होते हैं। Document verification and physical standard test, मतलब नाप तोल, नॉट दौड़, दौड़ नहीं होती है, दौड़ को पीईटी बोलते हैं। मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक है ना, मैंने बहुत अच्छे से समझाया कि पीईटी PST में क्या अंतर होता है, क्या क्या चीज़ें आपको उसमें ध्यान देनी पड़ती हैं, ठीक है। तो फिर उसके बाद आते हैं ईडब्ल्यूएस के पास, ठीक है। ईडब्ल्यूएस का क्या है, देखिए 2016 की जो वैकेंसी थी उसमें ईडब्ल्यूएस कोई नाम की कोई चीज़ नहीं थी, क्योंकि उस समय ईडब्ल्यूएस कुछ भी नहीं था। ईडब्ल्यूएस के लिए क्या चाहिए, टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट, ग्रेजुएशन की मार्कशीट, मूल निवास प्रमाण पत्र, अधिमानी अर्हता, एक आईडी और ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट। अब अब इसमें सबसे बड़ा कंफ्यूजन क्या है इस समय, क्या ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट जो है वो नोटिफिकेशन से पहले पहले चाहिए या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे चाहिए? क्योंकि ईडब्ल्यूएस के सर्टिफिकेट के साथ प्रॉब्लम यह है कि वो एक साल के लिए वैलिड होता है, ठीक। अब मान लीजिए जैसे इन्होंने 2016 में किया, एक साल बाद पेपर लिया नोटिफिकेशन के, उसके एक साल बाद जो है करेक्ट जाके उसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया, ठीक। तो भाई हो सकता है वो ईडब्ल्यूएस ना रहा हो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय, लेकिन नोटिफिकेशन के समय वो ईडब्ल्यूएस रहा हो। तो वो चीज़ जो है डिटेल में उसके लिए घबराइए मत, उसके लिए डिटेल में जो है आपको नोटिफिकेशन जब जारी होगा उसमें आराम से बता दिया जाएगा उसमें कि आपका ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट ये ये चीज़ें होती हैं। मैं अभी आपसे कुछ कहूँ और नोटिफिकेशन में कुछ न कुछ और निकले तो वो ठीक नहीं लगता है। उसकी गाइडलाइन जब आएगी तब मैं आपको उसमें पढ़ के उसमें आराम से आपको समझा दूंगा एक वीडियो के माध्यम से, ठीक है। तो इतनी सारी चीज़ें होती हैं, ये आपके पास सर्टिफिकेट, इतने ही सर्टिफिकेट होने चाहिए। बात करते हैं कैरेक्टर सर्टिफिकेट की। कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपसे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय नहीं मांगा जाएगा, वो आपसे कब मांगा जाएगा, जब आप सेलेक्ट हो जाएंगे, सिलेक्शन के बाद जब आपकी मेडिकल हो जाएगा, मेडिकल के बाद आपको जो है वहाँ पर आपसे कैरेक्टर सर्टिफिकेट मांगते हैं। वो भी कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपसे जहाँ जहाँ से आपने पढ़ाई करी है सब जगह से आपको कैरेक्टर सर्टिफिकेट देना पड़ेगा। फिर बाकायदा एक कांस्टेबल जाएगा वहाँ पे, वो पूछताछ करेगा कि भाई ये जो है उद्दंडी टाइप का बच्चा तो नहीं था, ठीक है, और नहीं होगा तो कोई दिक्कत नहीं है, रिपोर्ट आपकी लग जाएगी उस पर, ठीक है। तो इस तरीके से कैरेक्टर सर्टिफिकेट अभी बनवाने की कोई ज़रूरत नहीं है। कैरेक्टर सर्टिफिकेट जब फाइनल आपका हो जाए सिलेक्शन, तब जाके आप कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनवाइएगा। वो कैरेक्टर सर्टिफिकेट क्या है, एक घंटे के अंदर कैरेक्टर सर्टिफिकेट आ जाता है, कहीं कहीं से भी ले जाइए कैरेक्टर सर्टिफिकेट, ठीक है ना। तो इतने सारे डॉक्यूमेंट जो हैं वो आपके लगते हैं। और दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। और मैं काफ़ी सारी वीडियो जो है UPSI के लिए बनाता रहता हूँ, आप जाके उसको ज़रूर देख लीजिए। प्लेलिस्ट में जाके आप प्लेलिस्ट ज़रूर मेरी चेक करिया करिए, UPSI all information, UPSI preparation और संविधान जीएस के लिए मैंने काफ़ी वीडियो डाल रखी है, आप जाके देखिए, ठीक। और आपको मैं विश्वास दिलाता हूँ, आपको कोई भी किसी भी तरीके की कोई भी क्वेरी होगी ना, वीडियो के माध्यम से आपको समझ में आ जाएगी। Thank you दोस्तों।